देश के परधान मंत्री नरेंद्र मोदी को देखने और सुनने की उच्छुकता लिए हजारों की संख्या में लोगों की भीड हवा यड़ा गुमला में उम्डी। एतिहासिक भीड के बीच लोगों ने नरेंद्र मोदी का भासन एक घंटे तक सुना। इस दोरान लोगों की उच्छाह देखते ही बन रही थी। लोग लंबी दूरी तैकर गुमला आये थे। कुछ लोग पैदल तो कुछ लोग वाहनों की विवस्था कर पहुँचे थे। जगरनात पास्वान वा अंकित चवरसिया ने गुमला के कई लोगों से बात चीत की और उनसे जानना चाहा कि वे आखिर परधान मंतरी की जनसभा में क्यों आये हैं। लोगों ने उत्सुकता में कहा कि वे परधान मंतरी को सुनने और देखने आये हैं। और वे भाजपा के परती अपना पूरा समर्थन देते हैं इधर लोगों की उत्सा को देखते हुए नरेंद्र मोदी भी काफी उत्सा ही तनजर आये और उन्होंने कहा है कि मैं जब भी गुमला आता हूं भीड बढ़ती ही जाती है इससे पहले भी मैं आया था उससे में भी आयतिहासी की लोग सुबा से ही नरेंद्र मोदी को देखने और सुनने के लिए हवाई अड़ा में पहुँच गए थे और लोग सभाइस्थल में जाने के अपना पारी का इंतिजार कर रहते लेकिन सुरच्छा कारणों से लोगों को घंटों तक मैदान में बैठाए रखा गया जब नर सभाइस्थल के अंदर जाने से पहले सुरच्छा बलोद्वारा हर एक वेक्ति की जाच की गई बहुत सो लोग पानी खेनी लेकर गए थे जिसे ले जाने नहीं दिया गया कहां से आई है आप मैं दुम्री चैनपूर साई है क्या करने आई है कैसे लग रहा है यहां कहां से आए है फक्रिट लिस पक्लिट लुट लिस आये कितना दूर है चुरे है क्या करने आए है मूधी जी का भासन सुनिंगे क्या करने आए हैं है यह मोदी जी का भासन सुनने आए हैं क्या किजियेगा भासन सुन करके तो तो थोड़ा जोड से बोलिए क्या करने आए हैं आज भोट नहीं है 13 नमंबर को भोट है तो यहां क्या करने आए हैं देखने आए हैं क्या किजियेगा देख करके मोदी जी का भासन सुनियेगा कैसा लग रहा है यहां करके कहां से आया है क्या करने आया है यहां क्या करने आए है मोदी जी का भासन सुनिये आए हैं भासन सुन करके क्या किजियेगा मोदी जी को भड़ दीजियेगा कहां से आया है क्या करने आए हैं मोदी का भासन सुनिये आए हैं देखने भी आए हैं कैसा लग रहा है अभी तो ठीके लग रहा है क्या करने आये हैं? मोधी जी को देखने आये हैं उनका भासन सुनने आये हैं कोन काउं से आये हैं? कितना दूर है यहां से? 20 किलो मेटर होगा 20 किलो मेटर दूर से आये हैं?